Welcome to new lesson. आज के लेसन में आप सीखोगे कि कैसे आप gmail ads बना सकते हो। जी हाँ, gmail ads. आप अगर अपने जीमेल के प्रमोशन टैब में जाओगे तो आपको वहां पे बड़ी सारी एड्स दिखती हैं, राइट। एक बार आप जाके ट्राई कर सकते हो। जैसे आप प्रमोशन वाले में जाओगे आपको एड्स दिखेंगे ऊपर, right. Those are Gmail ads. तो आप बड़े इजीली gmail ads बना सकते हैं। gmail ads जो हैं वो डिस्प्ले एड्स का पार्ट होती हैं। सो बहुत ही बहुत ही ज्यादा इजी है gmail ads बनाना। आइए देखते हैं कि कैसे आप gmail ads बना सकते हो। तो सबसे पहले आप प्लस करोगे, then again new campaign, और यहाँ पे हम करते हैं create a campaign without a goal, और यहाँ पे आपको लेना है डिस्प्ले। अब डिस्प्ले में देखो तीन ऑप्शन आ रहे हैं, पहला स्टैंडर्ड डिस्प्ले, दूसरा स्मार्ट डिस्प्ले और तीसरा है जीमेल कैंपेन। तो स्टैंडर्ड डिस्प्ले आप बनाना जानते हो, आज हम बनाएंगे जीमेल। तो आपको सेलेक्ट करना है जीमेल कैंपेन, यहाँ पे आपको कुछ लिखने की जरूरत नहीं है, और देन आपको सिंपल करना है कंटिन्यू। अब देखो ध्यान से देखना, सिंपल आप यहाँ पे क्या लिख दोगे, अपने कैंपेन का नाम, नॉर्मल जैसे आप आज तक करते आए हो। देन आप डाल दोगे अपनी लोकेशन, आप कहाँ ऐड दिखाना चाहते हो। देन आप डाल दोगे लैंग्वेज, ठीक है, जो भी लैंग्वेज को आप टारगेट करना चाहते हो। हम ऑल लैंग्वेज ले लेते हैं। देन आप लोगे बिडिंग, ठीक है, कौन सी आप बिडिंग लेना चाहते हो। तो यहाँ पे देखो आपके पास ऑप्शन है मैनुअली सेट बिड्स, या फिर हम यहाँ से करते आए select a bid strategy directly. तो हम ये क्लिक करेंगे और यहाँ से हम अपनी बिड ले लेंगे। देखो यहाँ पे चार ऑप्शन है बिडिंग के। पहली टारगेट सीपीए, आपको पता ही है टारगेट सीपीए क्या होता है। आप बोल सकते हो कि भैया मेरे को एक सेल इतने रुपए की चाहिए, again this is a target, तो ये हो, ये जरूरी नहीं है। Then second one is target return on ad spend, कि आप बता सकते हो कि भैया मेरे को जितने मैं पैसे खर्च कर रहा हूँ उस पर इतना मेरे को रिटर्न ऑन एड स्पेंड चाहिए। Then third thing is maximise conversions, कि भैया मुझे ज्यादा से ज्यादा कन्वर्जन चाहिए। And the fourth one is manual CPC, कि भैया मैं एक क्लिक के इतने पैसे दूंगा। और एनहांस्ड कन्वर्जन इज, अगर आप एनहांस्ड कन्वर्जन क्लिक करोगे तो गूगल अपने आप आपके बिड बढ़ा देगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम लेते हैं मैनुअल सीपीसी और इसको हटा देते हैं। बजट, आप कितने पैसे खर्च करना चाहते हो, तो मैं हजार रुपए खर्च करना चाहता हूँ। डिलीवरी स्टैंडर्ड और एक्सेलरेटेड स्टैंडर्ड हम ले लेते हैं। Then we have additional settings जो आप तक आप पास तक देखते आए हो। एड रोटेशन, आप कैसी एड्स को रोटेट करना चाहते हो। एड शेड्यूल, आप क्या शेड्यूल रखना चाहते हो एड्स का, एड्स कब दिखें कब ना दिखें। स्टार्ट एंड एंड डेट, आपकी एड्स कब स्टार्ट होंगी कब आपकी एड्स खत्म होंगी। देन आप चूज करते हो डिवाइसेस, किस किस डिवाइस पे आप अपनी एड दिखाना चाहते हो। तो यहाँ से अगर मैं डिवाइस क्लिक करूं तो आप देख सकते हो शो ऑन ऑल डिवाइसेस या set specific targeting for devices. अगर आप टैबलेट्स पे नहीं दिखाना चाहते तो आप टैबलेट को अनचेक कर सकते हो। हम यहाँ कर देते हैं show on all devices. Campaign URL option मैंने आपको एक क्लास में समझाया था, आप उस तरीके से इसको सेट कर सकते हो। डायनामिक एड्स, अभी हम ई कॉमर्स नहीं कर रहे तो हम यहाँ पे डायनामिक एड्स यूज नहीं करेंगे। कन्वर्जन्स, आप किस चीज के लिए इस एड को ऑप्टिमाइज करना चाहते हो।
तो हमने कन्वर्जन इवेंट बनाना सीखा है, तो आप वो कन्वर्जन यहाँ से सेलेक्ट कर लोगे। देन आप यहाँ पे लिख दोगे एड ग्रुप का नाम, ठीक है। देन कीवर्ड, आप जिस कीवर्ड के बेस पे टारगेटिंग करना चाहते हो वो आप यहाँ पे कीवर्ड लिख दोगे, सेम जैसे आप डिस्प्ले में लिखते थे। देन ऑडियंस, यहाँ पे बड़े सारे ऑडियंस के हमने ऑप्शन देखे थे, तो जो भी ऑडियंस को आप टारगेट करना चाहते हो वो ऑडियंस आप यहाँ देख सकते हो। डेमोग्राफिक्स, आप एज वगैरह सेलेक्ट कर सकते हो। अभी आप देखो कोई डिफरेंस नहीं है, नॉर्मल डिस्प्ले एड जो हमने बनाना सीखा था और जो हम जीमेल एड बनाना सीख रहे हैं इसमें कोई डिफरेंस नहीं है। बस डिफरेंस एक है कि ये जो नॉर्मल एड थी वो हमारी बाकी वेबसाइट्स के ऊपर दिखती थी और ये जो हमारी जीमेल एड है ये जीमेल के अंदर दिखेगी, दैट इज इट, ठीक है। देन एक ऑप्शन है देखो automated targeting, right. Automated targeting में क्या होता है, गूगल जो आपकी एड है उसको अपने आप उसकी जो रीच है वो बढ़ा देता है। अगर गूगल को लगता है ना कि वो आपके लिए और कस्टमर ला सकता है, आपके जैसे कस्टमर है वैसे और सिमिलर कस्टमर ला सकता है, तो गूगल आपकी जो टारगेटिंग है वो ऑटोमेटिकली इंक्रीज कर देता है। सारा कंट्रोल हो जाता है गूगल के हाथ में, जिससे कि आपको काफी पैसे लूज हो सकते हैं। तो हम यहाँ पे लेंगे नो ऑटोमेटेड टारगेटिंग, बिल्कुल सिंपल। देन आप डालोगे अपनी एड ग्रुप के बिड, आप कितने पैसे खर्च करना चाहते हो, से मैं बारह उन्नीस रुपए देना चाहता हूं एक सीपीसी। देन फाइनली आप यहां से अपनी एड क्रिएट कर दोगे। देखो तीन ऑप्शन है, अपलोड कर सकते हो आप एड जैसे हम नॉर्मल हमने बनाई थी, या कोई एग्जिस्टिंग एड यहाँ पे पेस्ट कर सकते हो, ठीक है। एग्जिस्टिंग कोई है नहीं, न्यू पे जाओ, अपलोड जीमेल एड्स, अगेन आप बैनर बना के यहाँ पे क्या कर सकते हो, अपनी एड अपलोड, राइट। ये इमेज एड है तो यहाँ पे आप यहाँ से अपनी फाइल जो है सिंपल अपलोड कर सकते हो। अपनी फाइल क्रिएट करो एड की और यहाँ पे अपलोड कर दो। यहाँ पे आप लिख दो अपने बिजनेस का नाम, से है मैं लिख देता हूं एबीसी कोचिंग। देन यहाँ पे लिख दो आप अपनी headline, clear IIT in one go, ठीक है। T A R A N T double, ये लिख नहीं पा रहा है, लिमिट है, राइट। देन आप यहाँ पे डिस्क्रिप्शन लिख सकते हो, ABC coaching blah blah blah, जो भी डिस्क्रिप्शन आप लिखना चाहते हो वो वहां पे लिख सकते हो। देन आप लिख सकते हो अपना डिस्प्ले यूआरएल, क्या यूआरएल है जो नजर आना चाहिए, ठीक है, तो आप यूआरएल यहाँ पे लिख दो। देन फाइनल यूआरएल की जो आपकी एड आ रही है उसे क्लिक करके कोई किस यूआरएल पे जाएगा वो यूआरएल आपको लिखना है। मैं यही यूआरएल यहाँ पे लिख देता हूं, ठीक है जी। देन आपका लोगो, जो भी आपका लोगो है वो आप यहाँ पे अपलोड करो एंड देन यहाँ पे आप क्या करो, अपनी जो भी आपने एड बनाया है वो एड आप यहाँ पे अपलोड कर दो। बहुत ही बहुत ही बहुत ही ज्यादा सिंपल, ठीक है, बिल्कुल ही सिंपल है, कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं है। आपको यहाँ पे अपनी डिटेल्स डालनी है, आपका यूआरएल जो नजर आना चाहिए, देन फाइनल यूआरएल इज लोग क्लिक करके किस यूआरएल पे जाएंगे। लोग जब आपकी एड देखेंगे तो उसे क्लिक करके किस यूआरएल पे जाएंगे वो आपको यूआरएल डालना है। देन आपको यहाँ पे अपना लोगो लगाना है, देन आपको यहाँ से अपनी फाइल अपलोड कर देनी है एंड यू आर डन। इसे एक बार हम कैंसिल करते हैं, न्यू एड वापस जाओ, यहाँ से जीमेल ऐड करोगे तो आप यहाँ से पूरी एड बना सकते हो। देखो यहाँ पे इमेजेस, वीडियोस, जैसे हमने उसमें देखा था ना डिस्प्ले एड के अंदर हमने बनाना सीखा था, एग्जैक्टली वैसे ही आप यहाँ पे अपनी डिटेल डाल दो, बिजनेस नेम डाल दो, हेडलाइन डाल दो, डिस्क्रिप्शन डाल दो, अपना यूआरएल डाल दो। फाइनल यूआरएल इज एड पे क्लिक करके लोग कहाँ जाएंगे, आप वो यूआरएल डाल दो। देन आपको यहाँ से अपनी इमेजेस और वीडियोस डालनी है एंड देन आपकी एड बन गई। ठीक है, बहुत ही बहुत ही बहुत ही ज्यादा सिंपल है जीमेल एड बनाना। जैसे हमने डिस्प्ले एड बनाया था एज इट इज सेम तरीके से आप जीमेल एड बना सकते हो। फर्क ये है बस कि जीमेल एड दिखेगी जीमेल के अंदर। अब अगला जो सवाल है वो ये उठता है कि क्या जीमेल एड्स इफेक्टिव हैं। देखो, अगर आप कोल्ड ऑडियंस को एड दिखा रहे हो तो जीमेल एड्स बिल्कुल इफेक्टिव नहीं है। अगर आप रीमार्केटिंग कर रहे हो, रीमार्केटिंग कर रहे हो आप, अगर आपके पास ऑलरेडी ऑडियंस है जो आपकी वेबसाइट विजिट कर चुके हैं, उन्हें अगर आपको रीमार्केट करना है देन जीमेल एड्स बिल्कुल उस केस में इफेक्टिव है। ठीक है जी, नॉर्मल एड्स के लिए Gmail ads are not that good, but अगर आप रीमार्केटिंग कर रहे हो तो उस केस में जीमेल एड्स बहुत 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 ज्यादा इफेक्टिव है। ठीक है, तो अगर आपको रीमार्केटिंग करनी है तो जैसे हमने आज देखा आप वैसे जीमेल एड्स बना सकते हो, नहीं तो जीमेल एड्स पे आपको ज्यादा फोकस करने की जरूरत नहीं है। ठीक है जी, तो ये था सिंपल सा प्रोसेस जीमेल एड्स बनाने का। Thank you so much for watching this lesson.